नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो उसको लेके आए हैं, स्पीड Distance and Time। दोस्तों ये जो स्पीड Distance and Time है तो ये एक्चुअली हमारा जो सिलेबस है तो इसमें तो मेंशन किया गया है JKSSB के द्वारा कि ये रीजनिंग में है, लेकिन ये रीजनिंग में नहीं, ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो होता है तो उसके बीच में आता है। मीन्स जो बेसिक अरिथमेटिक है जो हमारा, जिसमें नंबर सिस्टम है, परसेंटेज है, एवरेज है, प्रॉफिट एंड लॉस है, तो उसके बीच आता है। लेकिन हमें क्या है, मतलब चाहे वो उसमें आए या उसमें आए, मतलब हमारे सिलेबस का पार्ट है तो हमें इसके बारे में बात करनी होगी। एक चीज़। दूसरी चीज़, स्पीड Distance and Time जो होता है तो इसके ऊपर ज़्यादातर क्वेश्चन हमें क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर क्या होता है कि बहुत सारे ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं और क्वेश्चंस जो होते हैं तो वो ट्रेन के ऊपर भी बेस्ड होते हैं कि ठीक है, स्पीड जो होती है ट्रेन्स की, ठीक है, और बोट्स एंड स्ट्रीम्स जो होते हैं तो उनके ऊपर भी बेस्ड होते हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक चीज़, हाँ एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इसके ऊपर हम क्या करेंगे। सबसे पहले जो आज की वीडियो है इसमें हम बेसिक कॉन्सेप्ट जो है तो उसके बारे में पढ़ेंगे सिर्फ, ठीक है। जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, जो फिर बेसिक फार्मूलेज हैं तो उनके बारे में करेंगे और एक क्वेश्चन, एक आधा क्वेश्चन जो है वो उसके, उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी कल से क्या होगा, क्योंकि सबसे पहले हमें जो है वो बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में पता होना चाहिए। फिर कल से हम क्या करेंगे, इसके ऊपर आगे क्वेश्चन जो है वो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स लेके चलेंगे। फिर हम ट्रेन्स के ऊपर भी प्रॉब्लम्स करेंगे और फिर हम जो है वो किसके ऊपर, बोट्स एंड स्ट्रीम्स जो है, स्ट्रीम्स जो है तो उनके ऊपर भी बात करेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो हमारा यूनिट है तो इसमें हम किन किन चीज़ों के ऊपर जो है वो बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम ये एक चीज़ है हमारी एवरेज स्पीड, ठीक है। तो एवरेज स्पीड के ऊपर जो है वो डिस्कस करेंगे हम, ठीक है, कि एवरेज स्पीड क्या होती है। सपोज करो यहाँ से एक गाड़ी जो है वो यहाँ पर जो है वो गाड़ी है जब फिर आदमी गया, ठीक है, वो जहाँ से जो है वो एक स्पीड में गया, ठीक है, तो वो स्पीड जो, जो थी वो उसकी वो 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो जो है वो गया, ठीक है, इस साइड गया 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। लेकिन वापस जब आता है तो वो आ जाता है 50 किलोमीटर प्रति घंटे की किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो वापस आता है, ठीक है। तो इसका मतलब जाने की स्पीड उसकी ज़्यादा हुई और आने की उसकी स्पीड कम हुई। लेकिन हमें क्या करना है, एवरेज की स्पीड निकालनी है कि आने की भी और जाने की एवरेज स्पीड क्या होगी, मतलब दोनों को मिला के जो है वो एवरेज स्पीड निकालनी है। तो इस टाइप को हम बोलेंगे एवरेज स्पीड। डिटेल डिस्कशन करेंगे आगे इसके बारे में, ठीक है। उसके बाद हम रिलेटिव स्पीड के बारे में बात करेंगे, ठीक है। रिलेटिव स्पीड जो है वो इस यूनिट का इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसमें भी रिलेटिव स्पीड जो है वो मतलब एक चीज़ है, एक जा रही है और दूसरी भी जा रही है, ठीक है, तो उसके रिलेटेड जो है वो बात करेंगे, ठीक है। तो रिलेटिव स्पीड जो है वो उसके बारे में भी बात करेंगे।
उसके बाद हम बात करेंगे इस यूनिट में rules related to moving object की दो चीज़ें जो है वो जैसे जा रही हैं तो उनके बारे में कि किस तरीके से हमें उन चीज़ों को सॉर्ट आउट करना है। जैसे एक गाड़ी जा रही है, ठीक है, तो दूसरी गाड़ी भी जा रही है, ये 50 किलोमीटर की रफ्तार से जा रही है, जा रही है, ये 55 किलोमीटर की रफ्तार से जा रही है, ये 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रही है, ये पचुंजा पचपन किलोमीटर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जो है वो जा रही है, ठीक है। तो हमें निकालना होगा कि ये अगर इसको क्रॉस करती है तो क्रॉस करने में इसको कितना Time लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो है वो उनको भी हम बात करेंगे कि किस तरीके से हमें सॉर्ट आउट करना है। उसके उसके बाद हम क्या करेंगे कि प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन ट्रेन्स, ठीक है, तो वो प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन ट्रेन्स जो है तो उनको भी हम बात करेंगे, क्योंकि देखो ये एक्चुअली अगर हम ऐसे देखें तो ये अलग से है ट्रेन्स और बोट्स एंड स्ट्रीम वाला, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है स्पीड Distance एंड Time. तो देखो स्पीड इसमें भी होती है, इसमें भी होती है, Distance इसमें भी होता है, इसमें भी होता है, Time इसमें भी होता है, इस, इसमें भी होता है। तो it means कि हमें क्वेश्चन जो है वो किसी पर्टिकुलर आदमी या पर्टिकुलर कार के बारे में भी पूछ सकता है, एक ट्रेन के बारे में भी पूछ सकता है, या फिर एक जो बोट होगी तो उसके बारे में भी पूछ सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद concept of boats and stream, देखो स्ट्रीम क्या होता है, लहरें, ठीक है, ये एक समंदर है तो समंदर के बीच में सपोज करो ये लहरें चल रही हैं, ठीक है, और ये हमारी एक क्या है, ये एक बोट है, ठीक है, तो ये एक बोट है उस समंदर के बीच में, ठीक है। तो लहरें जो है वो इस साइड से इस साइड जो है वो जा रही हैं, ठीक है। लहरें अगर इस साइड से इस साइड की तरफ जा रही हैं तो बोट को जाना है इस साइड में, ठीक है। तो इस साइड को जाने के लिए देखो इस बोट को जो है वो ज़्यादा जोर लगेगा ना, क्योंकि ये इस साइड, तो जो बंदा बैठा है इसके बीच में तो वो ज़्यादा जोर लगेगा, मतलब ये कम स्पीड से चलेगी। अगर ये बोट इस साइड, अगर ये लहरें इस साइड जा रही हैं और इस बोट को भी इस साइड जाना होगा, ठीक है, तो फिर ये क्या करेगा, इसको इसको चलाने की ज़रूरत नहीं होगी, ये फास्ट जाएगी, ठीक है। ये अगर इसके अगेंस्ट आती है तो ये स्लो जाएगी, अगर ये इसके साथ साथ चलती है तो इस साइड को चलती है तो ये बड़ी फास्ट जाएगी, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस के बारे में पूछेंगे हम कि कोई स्ट्रीम आ रही है इतने किलोमीटर रफ्तार से, ठीक है, इतने किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रही है तो फिर इस साइड जाना होगा तो कैसे जाएंगे। ये इन सब टाइप्स को, इन सब चीज़ों को हम जो है वो डिस्कशन करने वाले हैं इस पर्टिकुलर यूनिट में। तो आइए नेक्स्ट क्या है, ओके, यार सबसे पहले इसमें क्या होगा, हमें सबसे पहले बेसिक चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। देखो जब हम स्पीड Distance एंड Time पढ़ते हैं ना तो हमें एक चीज़ को सबसे पहले मद्देनज़र नज़र रखना है। देखो ये आ गया, हमें एक वाई टाइप बना दिया, ठीक है, ये है क्या है, एक वाई टाइप हो गया, ठीक है। तो हमें ऐसे रखना है, ये आ गया Distance, ये आ गया स्पीड और ये आ गया Time, ठीक है। देखो हमें क्या करना होगा, हमें क्वेश्चन अगर पूछता है पूछने वाला, ये वाई है, Distance स्पीड और Time. क्वेश्चन में हमें पूछता है कि Distance और स्पीड दिया गया है तो हमें Time निकालना होगा, मतलब दो चीजें दी हैं, हमें तीसरी निकालनी है, ठीक है। तो हमें तीसरी निकालनी होगी। सपोज करो कि हमें जो है वो बोलता है कि Distance भी दिया है और Time भी दिया है कि इतना Distance इतने घंटे में वो जो है वो उसको कवर करता है, तो बताओ उस गाड़ी की स्पीड जो है वो कितनी होगी, ठीक है। कई बार ऐसे होगा कि इतना Distance है और इतने Distance में वो इतनी स्पीड से चलता है, बताओ वो कितने Time में वहां पर पहुंचेगा। कई बार ऐसे पूछेगा, ठीक है। तो कई बार ऐसे पूछेगा, मतलब अलग अलग तरीके से पूछेगा। दो चीजें इसमें दी गई होंगी और तीसरी चीज के बारे में हमें पूछेगा। तो ये होता है हमारा स्पीड Distance एंड Time में बेसिक चीज, ठीक है। अच्छा, पहली चीज यहाँ पर चीज याद रखने वाली क्या है, देखो स्पीड किसके बराबर होती है, स्पीड ये याद रखो, देखो ये है speed is equal to distance upon time. इसको हमने कैसे याद रखना है, speed is equal to distance upon time, एक चीज। दूसरी, दूसरा आएगा Distance जो होगा is equal to speed, speed into time, ठीक है। Distance is equal to speed into time, ठीक है। ये हो गया, स्पीड हो गया, Distance हो गया और Time. तीसरा पूछा जाएगा अगर Time किसके बराबर होता है, तो Time होता है हमारा Distance अपान स्पीड, ठीक है, Distance अपान स्पीड के बराबर होता है, ठीक है। तो इसको देखो speed is equal to distance upon time होता है, ठीक है, Distance अपान Time. अगर Distance निकालना है तो स्पीड इनटू Time, ठीक है, स्पीड इनटू Time, और Time जो होता है is equal to distance upon speed, ठीक है। तो Distance से हमें स्पीड कर को डिवाइड कर देना है। देखो इसको याद रखना के लिए हमारे पास इंपॉर्टेंट चीज होती है, इसको हम याद कैसे रखेंगे, इसको हमें याद रखना है ऐसे। देखो ये y है ना हमारी, ठीक है, ये हमारी y आ गई, ठीक है, ये हमारी y आ गई, इस y की शेप में हमें इसको याद रखना है, ठीक है। और d को हमें ऊपर रखना है, d को हमें कहाँ रखना है, ऊपर रखना है, बिल्कुल ऊपर रखेंगे हम d को, सॉरी d है ये यार, ठीक है, d को हम ऊपर रखेंगे, ठीक है। ये s इस इधर होगा और t इधर होगा। देखो अगर हमें पूछा जाएगा Distance निकालो, ठीक है, तो Distance अगर हमने निकालना है तो, तो स्पीड इनटू Time हो जाएगा, मतलब स्पीड इनटू Time हो जाएगा। अगर हमें स्पीड निकालनी है तो speed is equal to distance upon time हो जाएगा, speed is equal to distance upon time, और distance is equal to speed into time, और time is equal to, time is equal to distance upon speed, ठीक है, time is equal to distance upon speed. इससे जो है वो बेहतर तरीके से याद रख सकते हैं हम इसको, ठीक है। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। एक बार फिर से समझा दूं यार, देखो speed is equal to distance upon time होती है, ये याद रखो एक चीज। दूसरी distance is equal to speed into time होता है, दो। तीसरा time is equal to distance upon speed होता है। अगर इसको याद करने के लिए एक ट्रिक याद रखनी है तो Distance को ऊपर रखो, y बनाओ, Distance को ऊपर रखो, नीचे स्पीड यहां पर रखो और Time यहां पर रखो। Distance, Distance कितना होता है, स्पीड इनटू Time. अगर Time निकालना है तो Distance अपान स्पीड, और अगर हमें स्पीड निकालनी है तो Distance अपान Time, ठीक है। तो ये याद यहां तक I hope मुझे लगता है आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद देखो उसके बाद क्या होता है कि when distance is constant, जब Distance जो है वो कांस्टेंट होगा ना, जब Distance जो है वो कांस्टेंट होगा, ठीक है, तो स्पीड जो होगी, ठीक है, जब Distance कांस्टेंट होगा तो स्पीड जो होगी ना, तो स्पीड ये क्या हो जाएगी, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी किससे, Time से, ठीक है। ये याद रखो, ये इंपॉर्टेंट चीज है याद रखने के लिए कि जब Distance कांस्टेंट होगा, जब Distance कांस्टेंट होगा ना, Distance कांस्टेंट होगा, ठीक है, जब Distance कांस्टेंट होगा तो स्पीड इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Time से, ठीक है। मतलब देखो, मतलब एग्जाम्पल ऐसे देखो, देखो अगर क्या होगा कि हमें एक स्पीड की रेशो दी है, स्पीड वन और स्पीड टू है ये हमारी, ठीक है, तो इसकी हमें रेशो दी है, ठीक है, तो ये होगी हमारी इसकी ratio three is to four की होगी, ठीक है, स्पीड वन थ्री और स्पीड टू फोर, मतलब ये स्पीड वन की is to speed two ratio इसकी थ्री is to four होगी। तो ये इनडायरेक्टली मतलब स्पीड अगर Distance कांस्टेंट होता है तो फिर हमारा Time जो होगा, ठीक है, तो फिर हमारा T one is to T two जो है तो वो क्या होने वाला है, वो हमारा फोर इज टू थ्री होगा, ठीक है, वो हमारा फोर इज टू थ्री होगा, फोर इज टू थ्री होगा, ठीक है, वो फोर इज टू थ्री होगा। क्यों? क्योंकि Distance अगर कांस्टेंट है तो स्पीड जो होती है वो क्या हो जाती है, इंडायरेक्शनल वो हो जाती है, ठीक है। उसके बाद when time is constant, जब Time जो है वो कांस्टेंट होगा, जब Time कांस्टेंट होगा तो स्पीड जो है वो डायरेक्शनल हो जाएगी। हाँ, तो इसमें क्या होगा, जब Time जो है वो कांस्टेंट होगा तो स्पीड जो होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी, ठीक है। स्पीड, स्पीड जो होगी, एक मिनट, हाँ, जब Time कांस्टेंट होगा तो स्पीड जो है, तो स्पीड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी किससे, Time के, ठीक है, स्पीड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी Time के। मतलब इसके लिए क्या है कि मतलब इफ अगर एस वन, एस वन और एस टू ये हो गई स्पीड इनकी अगर थ्री इज टू फोर है, ठीक है, थ्री इज टू फोर है, तो हमारी जो Time जो होगा, ठीक है, Time वन और Time टू जो है तो वो भी हमारा थ्री इज टू फोर हो जाएगा, ठीक है, थ्री इज टू फोर हो जाएगा, थ्री इज टू फोर हो जाएगा, मतलब directly proportional, Time is constant. जब Time कांस्टेंट होगा तो स्पीड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी Time से। मतलब देखो स्पीड अगर थ्री इज टू फोर है तो Time भी हमारा थ्री इज टू फोर होगा। अगर Distance कांस्टेंट होगा तो स्पीड जो है वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी Time से, मीन्स कि स्पीड अगर थ्री इज टू फोर है तो Time जो है वो फोर इज टू थ्री हो जाएगा, ठीक है। तीसरा आता है अगर स्पीड कांस्टेंट होगी, अगर स्पीड कांस्टेंट होगी तो हमारा Distance जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Time से, ठीक है। तो ये क्या कहता है कि क्या हो जाएगा हमारा Distance जो है, ठीक है, एक मिनट, ये आ गया हमारा Distance, ठीक है, Distance जो है ये हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके साथ, Time के साथ, ठीक है, Time के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। यार लिखा ही नहीं जा रहा है आज, क्या चक्कर है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, मतलब इसका भी सेम ही होगा। अगर S one, S one is to S two जो है is equal to three is to four है, ठीक है, थ्री इज टू फोर है, तो हमारा S one into S, sorry T one और टी टू जो है तो वो भी हमारा थ्री इज टू फोर ही रहेगा, ठीक है, थ्री इज टू फोर ही रहेगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारा तीन चीजें, इनको याद रखना। देखो पहला क्या गया, अगर Distance कांस्टेंट है तो स्पीड इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी, ठीक है, मतलब अगर स्पीड थ्री इज टू फोर है तो Time जो है वो हमारा फोर इज टू थ्री हो जाएगा, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। अगर Time कांस्टेंट है, ठीक है, तो स्पीड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी Time के साथ, ठीक है। तो अगर स्पीड जो है वो हमारी थ्री इज टू फोर है तो Time भी हमारा थ्री इज टू फोर होगा। स्पीड अगर कांस्टेंट है तो Distance जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Time के साथ, ठीक है, Distance डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Time के साथ, मतलब स्पीड थ्री इज टू फोर है और Time हमारा थ्री इज टू फोर होगा, ठीक है। तो ये आ गई एग्जाम्पल। देखो उसके बाद दूसरी चीज, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इनको आप अपनी नोटबुक ले लो और उसके ऊपर जो है वो लिख लो। उसके बाद क्या आता है, हाँ, जब हम किलोमीटर, अच्छा किलोमीटर पर आवर जो है तो वो कितना होता है, ठीक है, इसको हम कितना लिखते हैं, किलोमीटर पर आवर को हम फाइव बाई एटीन लिखते हैं, ठीक है, इतना लिखेंगे, ठीक है, फाइव बाई एटीन लिखेंगे, ठीक है। और मीटर पर सेकंड को जब हम इसमें करेंगे ना कन्वर्ट, ठीक है, किलोमीटर पर आवर को जब हमने मीटर पर सेकंड में करना है तो हम फाइव बाई एटीन लिखेंगे, और जब हमने मीटर पर सेकंड को हमने किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो इसको हम एटीन बाई फाइव लिखेंगे, ठीक है, एटीन बाई फाइव लिखेंगे। क्यों लिखेंगे, इसके पीछे एक रीजन है, because देखो, देखो क्या होता है कि एक किलोमीटर, ठीक है, ये आ गया एक किलोमीटर, ठीक है, एक किलोमीटर डिवाइडेड बाई एक आवर, एक घंटा। एक किलोमीटर कितना होता है, हजार मीटर होते हैं ना इसमें, ठीक है, एक किलोमीटर में कितना होते हैं, हजार मीटर होते हैं, बिल्कुल एक किलोमीटर में हजार मीटर हो गए। और एक घंटे में कितने हो जाते हैं, एक घंटे में कितने हो जाते हैं हमारे पास, थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, थर्टी सिक्स थोड़ी छत्तीस सौ सेकंड होते हैं हमारे, ठीक है। तो छत्तीस सौ सेकंड होते हैं हमारे, सेकंड होते हैं कितने, एक घंटे में, ठीक है। एक किलोमीटर जो होता है उसमें एक हज़ार मीटर होते हैं और एक घंटे में हमारे छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। जब हमने इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो हम ऐसे लिखेंगे, ठीक है, मतलब ऐसे लिखेंगे ना, हम एक किलोमीटर को हमने लिखना थाउजेंड मीटर लिखेंगे और एक घंटे को हम लिखेंगे छत्तीस सौ सेकंड। लेकिन यहाँ से दो जीरो ये गए और दो जीरो ये गए, ये हमने काट दिए। उसके बाद देखो पाँच दूने दस हो गए और अठारह दूने छत्तीस हो गए, हैं, पाँच दूने दस, अठारह दूने छत्तीस, और आगे ये कटते नहीं है तो it means five by eighteen हो गया, ठीक है। तो कितना हो जाएगा फाइव बाई एटीन। जब हमने किलोमीटर पर आर को किस में करना है, मीटर पर सेकंड में हमने कन्वर्ट करना है, तो तभी हमने किलोमीटर पर आर को जब हमने मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किया तो हमने फाइव बाई एटीन लिख दिया। और फिर हमने जब मीटर पर सेकंड को हमने किलोमीटर पर आर में कन्वर्ट करना है तो हम इसको उल्टा कर देंगे, एटीन बाई फाइव कर देंगे। I hope जहां तक आपको समझ आ गई होगी। जहां तक जो चीज़ें याद रखने वाली हैं और नोट डाउन करने वाली हैं, पहले ये आगे कि speed is equal to distance upon time, एक चीज़, और ये हो गए, ठीक है। उसके बाद Distance कांस्टेंट है, Distance कांस्टेंट है तो स्पीड जो है वो क्या हो जाएगी, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। अगर Time कांस्टेंट है तो स्पीड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Time के साथ। अगर स्पीड कांस्टेंट है तो Distance जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा Time के साथ, ठीक है। और मतलब ये इसकी मैंने एग्जांपल्स दे दी। उसके बाद किलोमीटर पर आर को जब हमने मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो हम फाइव बाई एटीन जो है वो डायरेक्टली लिखेंगे। क्यों लिखेंगे, इसका रीजन ये है कि एक किलोमीटर जो होता है उसके बीच में थाउजेंड मीटर्स होते हैं और एक घंटा जो होता है उसमें थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स होते हैं, और इसको जब हम काटते हैं तो लास्ट में हमारे पास फाइव बाई एटीन जो है वो बचता है, ठीक है। उसके बाद जब हमने मीटर पर सेकंड्स को किलोमीटर पर आवर में लिखना है, ठीक है, मीटर पर सेकंड्स को हमने किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो हम एटीन बाई फाइव लिखेंगे। देखो यहाँ पर आपके माइंड में एक कंफ्यूजन आ रही होगी, आप सोच रहे होंगे कि यार ये क्यों बता रहा है कि मतलब हम इसको कि क्यों हम जो है वो किलोमीटर पर आवर को, देखो कई बार क्या होगा कि क्वेश्चन में हमें जो है वो हमें मीटर पर आवर में जो है वो सेकंड मतलब उस क्वेश्चन को जो है वो कन्वर्ट करना है। उसने हमें किलोमीटर पर आवर में पूछा है, लेकिन जो हमें आंसर देना है तो वो हमने मीटर पर सेकंड में देना है, तो वहां पर हमें जो है वो इस चीज़ को जो है वो लगाना होगा। या फिर मीटर पर सेकंड में हमें दिया गया है उसको हमें किलोमीटर पर आवर में जो है वो कन्वर्ट करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन के लिए ये वाली चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो तभी मैंने पहले सोचा कि पहले आपको बेसिक्स चीज़ों के बारे में बता दूं, उसके बाद हम नेक्स्ट चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया है दोबारा से वीडियो को रिपीट देखो तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं।
ओके, नेक्स्ट क्या है, बेसिक इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको याद रखना यार। एवरेज स्पीड, देखो एवरेज स्पीड मैंने आपको पहले बताया था कि सपोज करो एक बंदा यहाँ पर है और एक सिटी यहाँ पर है, यहाँ से एक आदमी जाता है 90 किलोमीटर की रफ्तार से यहाँ पर, ठीक है, 19 प-, किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से यहाँ पर जाता है वो, ठीक है, 90 किलोमीटर, और वापस आ जाता है उसी डिस्टेंस को करता है वो 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। तो हमें पूछा जाता है कि बताओ आने जाने में एक एवरेज अगर हमने स्पीड को निकालना है तो कैसे निकालेंगे। तो एवरेज स्पीड जो होती है उसका हमारे पास फार्मूला ये होता है, ठीक है, एवरेज स्पीड का फार्मूला ये होता है total distance upon total time, ठीक है, total distance upon total time. अब इसके लिए दूसरा फार्मूला भी होता है, तो वो होता है हमारे पास, उसको हम लिख सकते हैं two X Y divided by X plus Y, ठीक है, एक्स प्लस वाई, ठीक है, two X Y divided by X plus Y, ठीक है, या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं two two U V divided by U plus B, ठीक है, you plus B, ठीक है, ये लिख सकते हैं, या ये ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, एक ही चीज है, ठीक है। तो इसके लिए या तो ये वाला फार्मूला लगाओ या फिर ये वाला लगाओ, तो उस क्वेश्चन को हम सॉर्ट आउट कर देंगे। अगर हमें एवरेज स्पीड जो है वो पूछी है तो एवरेज स्पीड के लिए ये वाला फार्मूला इंपॉर्टेंट चीज है, इसको राइट डाउन कर दो अपनी नोटबुक के ऊपर। उसके बाद क्या होता है, देखो कई बार ये तो हो गया एवरेज स्पीड पूछी जाती है, कई बार क्या होता है कि दो सिटीज हैं, एक ये वाली सिटी है और एक यहाँ पर है सिटी, यहाँ से गाड़ी जाती है तो वो जाती है रुकती रुकती जाती है, ठीक है, गाड़ी रुकती रुकती जाती है स्टेशन पे, ठीक है, तो वो जाती है तो बोलता है कि अगर गाड़ी जो है वो पर आवर स्टॉपेज टाइम जो है वो हमें बताता है कि इतना इतना घंटे जो है वो रुक रुक के जाती है और फिर डायरेक्ट जाती है, तो रुक रुक के अगर कहीं पे जाती है उसके लिए अलग से फार्मूला होता है, और वो फार्मूला हमारा क्या है, ये फार्मूला है हमारा पर आवर स्टॉपेज टाइम के लिए इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको याद रखियो। ये होता है हमारा V one minus V two divided by V one, ठीक है, V one minus V two divided by V one. देखो वी वन जो है वो इसका मतलब है स्पीड विदाउट स्टॉपेज, ठीक है, स्पीड, स्पीड विदाउट, यार इसको याद रखना, स्पीड विदाउट स्टॉपेज, ठीक है, स्पीड विदाउट स्टॉपेज। और we to जो है वो इसका मतलब होता है स्पीड विद स्टॉपेज, ठीक है, क्या होता है स्पीड With S T O P A G E, ठीक है। तो ये हो गया हमारा स्पीड विद स्टॉपेज, ठीक है। बी वन का मतलब स्पीड विदाउट स्टॉपेज और स्पीड विद स्टॉपेज ये फार्मूला है, तो इस फार्मूले को भी आप नोट डाउन कर दो, ठीक है। ये एक फार्मूला हो गया, एक ये फार्मूला हो गया, या फिर इसके लिए total distance upon total time हो गया, तो इसको भी याद रख दो। अच्छा, कई बार ऐसे होगा, देखो ये तो हो गया, ओके, देखो ये तो हो गया अगर हमें किलोमीटर ए, मतलब अगर हमें जो है वो ए, अगर हमें पूछा जाए कि मिनट्स में हमें उस चीज़ को निकालना है, तो मिनट्स में अगर हमें आंसर को निकालना है तो हम कौन सा फार्मूला लगाएंगे, V one minus V two divided by V one into sixty कर देंगे, ठीक है। अगर हमें मिनट्स में निकालना है तो इंटू सिक्सटी कर देंगे, क्योंकि मिनट कितने होते हैं, एक घंटे में सिक्सटी होते हैं, तो अगर तो हमें ये फार्मूला लगा देना है अगर हमें पूछा जाता है किसके बारे में, when in minutes, ठीक है। तो इधर लिख दो when in minutes, ठीक है। अगर मिनट्स में पूछा गया है तो हमें जो है वो ये वाला फार्मूला जो है वो लगाना होगा, ठीक है। उसके बाद कई बार ऐसा होता है, अच्छा एक फार्मूला ये भी याद रखियो कि कई बार ऐसा होता है कि एक बच्चा घर से स्कूल के लिए जाता है, ठीक है, तो अगर वो साढ़े नौ बजे घर के घर से स्कूल के लिए जाता है तो वो पाँच मिनट जल्दी पहुंच जाता है। फिर वो क्या करता है, घर से थोड़ा लेट जो है वो जाता है, तो फिर वो स्कूल के लिए, स्कूल का टाइम जो होता है वो पाँच मिनट लेट हो जाता है उससे। तो वहाँ पर जो है वो फार्मूला कौन सा लगता है, तो वहाँ पर ये वाला फार्मूला जो है वो लगेगा, इसको भी नोट डाउन कर दो, ठीक है। क्या फार्मूला है, प्रोडक्ट ऑफ टू स्पीड्स, ठीक है, पहली स्पीड दूसरी स्पीड, उन दोनों का प्रोडक्ट और divided by difference of two speed, दोनों स्पीड्स का डिफरेंस, और उसके बाद इनटू डिफरेंस इन टाइम, ठीक है, कि टाइम में जो है वो कितना डिफरेंस आ रहा है। तो अगर हम ये फार्मूला वहां पर लगाएंगे तो उस क्वेश्चन को हम अच्छे से जो है वो सॉर्ट आउट कर पाएंगे। यहाँ पर हमने कितने फार्मूले देखे, एक ये वाला देखा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी लिख लो, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। When in minutes, अगर मिनट्स में होगा तो इसको लिख लो और ये वाला भी लिख लो, ठीक है। तो ये इतने सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फार्मूले थे, और पीछे मैंने जो बेसिक चीज़ों के बारे में आपको बताया कि स्पीड जो होती है is equal to distance upon time होती है, और इन सब चीज़ों के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। ओके, एक क्वेश्चन कर लेते हैं इसके ऊपर, तो सिर्फ एक ही क्वेश्चन करेंगे हम आज, बाकी हम क्वेश्चन जो है वो कल करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर कम से कम मैं चार वीडियोस, चार या पांच वीडियोस लेके आऊँगा, और हर एक वीडियो में कम से कम फिफ्टीन क्वेश्चन जो है वो हम डिस्कस करेंगे। और अगर हम चार क्वेश्चन करते हैं तो इट मीन्स कि फिफ्टीन इंटू फोर हो गए हमारे सिक्सटी। सिक्सटी क्वेश्चन हम इसके ऊपर जो है वो डिस्कस करेंगे तो हमारी क्लैरिफिकेशन अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और अभी Time भी हमारे पास कम है तो हमें जो है वो जल्दी जल्दी जो है वो वीडियोज़ इनके ऊपर लानी होंगी। तो मैं बड़ी कोशिश कर रहा हूँ कि आपके लिए मटेरियल ढूंढूँ और बड़े अच्छे से अच्छे क्वेश्चन जो है वो आपके लिए लाऊँ, जो कि आपके लिए एग्जाम में जो है वो फ़ायदेमंद साबित हों। तो आइए क्वेश्चंस को देखते हैं। कहता है कि two cities are 360 kilometre apart, ठीक है। सपोज करो एक ये है सिटी और एक यहाँ पर ये है सिटी, ठीक है। दो सिटीज़ हैं तो इनका जो डिस्टेंस है, ठीक है, ये दो सिटीज़ हैं, एक का नाम हमने ए रख लिया और एक का नाम हमने बी रख लिया, ठीक है। तो इसका Distance कितना है टोटल 360 किलोमीटर है, ठीक है। कितना है? 360 किलोमीटर है, ठीक है, 360 किलोमीटर है। A car goes from A to B, ठीक है। तो एक यहाँ से जो है वो कार जो है वो आती है विद अ स्पीड ऑफ 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, जहाँ से जहाँ पर एक कार जाती है, ठीक है, कार जाती है इस साइड, ठीक है। वो कितनी स्पीड से जाती है? वो जाती है, उसकी स्पीड होती है चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, मतलब 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है, इस साइड जाती है। And return back to way with a speed of 60 kilometre per hour, और फिर यहाँ से वापस भी आ जाती है। तो वापस जब ये जाती है, जब ये जाती है वापस इस साइड को, ठीक है, तो उसकी स्पीड हो जाती है 60 किलोमीटर, 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो मतलब आने के लिए उसकी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो गई ए से बी में, और बी से वो चला गई 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो वापस गई ए को, ठीक है। तो फिर वो बोलता है कि what is the average speed of the car, ठीक है। तो उसकी हमें एवरेज स्पीड निकालनी है। ऑप्शन हमें दिए हैं 45, 48, 50 या 55। देखो सबसे पहले एवरेज स्पीड का हमने एक फार्मूला पढ़ा था, और वो फार्मूला था, फार्मूले हमने दो पढ़े थे। एक फार्मूला हमने ये पढ़ा था, देखो यहाँ पर हम दोनों फार्मूलों को का इस्तेमाल जो है वो करने वाले हैं। एक फार्मूला था हमारा total distance upon total time, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस कितना होगा हमारा, देखो 360 इस साइड और 360 इस साइड, ठीक है। तो हम ऐसे लिख देते हैं 360 प्लस 360, 360 प्लस 360 डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, देखो 360 को उसने कवर किया, 360 को उसने यहाँ से यहाँ तक 360 को उसने कर दिया 40 किलोमीटर की रफ्तार से, ठीक है। तो, तो 360 बाई 40 कर देंगे हम, प्लस कर देंगे हम, प्लस कर देंगे हम 360 वापस भी आई ना, डिवाइडेड बाई सिक्सटी कर देंगे। यहाँ तक I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। देखो सबसे पहले एवरेज स्पीड जो होती है तो उसका फार्मूला क्या पढ़ा था हमने कि is equal to total distance, ठीक है, total total distance upon total time, ठीक है, टोटल Time, ठीक है। तो टोटल Distance कितना हुआ, टोटल Distance यहाँ से यहाँ तक 360, जो कि हमने ये लिख दिया। फिर उसके बाद यहाँ से वापस भी तो आई, ठीक है, तो 360 ये भी, तो ये हमने यहाँ पर लिख दिया। अपान उसने बोला टोटल Time, तो टोटल Time कितना लगा, देखो टोटल Time 360 किलोमीटर जाने के लिए उस, सॉरी 60 किलोमीटर, हाँ 360 किलोमीटर जाने के लिए वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गए, तो, तो डिवाइडेड बाई 40 कर दिया, प्लस, प्लस 360 वापस आए और डिवाइडेड बाई 60 कर दिया हमने, ठीक है। अब देखो यहाँ से हमने क्या करना है, ये जीरो गया, ये जीरो गया, चार एकम चार, नौ चौक छत्तीस, ठीक है, नौ चौक छत्तीस, ठीक है, और ये जीरो गया, ये जीरो गया, छः एकम छः, छः छिके छत्तीस, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे यहाँ कर इज इक्वल टू तीन सौ साठ और तीन सौ साठ सीधे सात सौ बीस लिख दो, सात सौ बीस डिवाइडेड बाई तीन सौ, सात सौ बीस डिवाइडेड बाई जहाँ पर नौ प्लस छः हो गए, ठीक है, तो नौ प्लस छः हमारे पास हो गए पंद्रह, ठीक है, पंद्रह हो गए, ठीक है। जिसको फर्दर हम क्या करते हैं, पाँच त्रिया पंद्रह, पाँच त्रिया पंद्रह हो गया हमारा, और एक सौ चवालीस, हाँ one forty four, one forty four into three करेंगे तो हमारा सात सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। तो ये कितना बच गया हमारा one forty four divided by three, ठीक है, कितना हो गया हमारा one forty four divided by three, ठीक है। अब इसको हम आगे फर्दर हम इसको आ, काट सकते हैं क्या, कोशिश करते हैं। तीन एकम, देखो तीन एकम तीन और तीन, तीन एकम तीन और तीन चौके बारह, ठीक है, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, ठीक है, बारह, तो it means यहाँ पर दो बच गए, ठीक है, तो दो बच गए तो दो और चार कितने हो गए चौबीस, ठीक है, चौबीस हो गए ना। और कितने, हाँ एट इंटू थ्री करेंगे हम तो कितना हो गए एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, थ्री कम थ्री और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर हो जाएंगे, तो it means कि एट थ्री जा ट्वेंटी फोर हो जाएंगे, तो हमारा फोर्टी एट हमारा आ गया। और फोर्टी एट सिर्फ फोर्टी एट थोड़ी करेंगे, यहाँ पर किलोमीटर पर आवर लिखा है तो हम इसके साथ किलोमीटर, किलोमीटर पर आवर भी लिख देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा किलोमीटर पर आवर, तो 48 किलोमीटर पर आवर अगर हमारा ऑप्शन है बिल्कुल, तो ये हमारा सही हो जाएगा। एवरेज स्पीड हमारी कितनी आ गई 48। हमने यहाँ पर क्या लगाना, सबसे पहले फार्मूला पता होना चाहिए एवरेज स्पीड का, क्या, total distance upon total time, ठीक है। तो ये हमने इसको लगाया और इसको आगे फर्दर हमने, अम, किया, सॉल्व किया, तो हमारा ऑप्शन जो है वो आंसर जो है वो हमारा 48 किलोमीटर पर, पर और जो है वो हमारा ऑप्शन आ गया। इसको हम दूसरे मेथड के साथ भी कर सकते हैं, वो मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ।
दूसरा हमारा क्या फार्मूला था, वो था हमारा यहाँ हम two x y plus x plus y, एक ये था, और दूसरा था तो एक्स वाई की जगह हम you we को भी रख सकते हैं, ठीक है। तो इसके साथ भी आप जो है वो ट्राई करना, और इसके साथ भी ट्राई करके अगर यही आएगा तो it means कि ये वाला ऑप्शन सही है। ऐसे भी ये वाला ऑप्शन सही है, और ये वाला फार्मूला भी अगर आप इसको लगाते हैं इसी क्वेश्चन को सॉर्ट आउट करने के लिए तो तब भी आपका 48 ही रहने वाला है। तो बस आज हम यही एक क्वेश्चन करेंगे, बाकी जो है वो पीछे बेसिक चीज़ें हैं, अगर आपको वो समझ नहीं आती हैं तो आप दोबारा से वीडियो को रिवाइज से दोबारा देखो, फिर आपको जो है वो बार बार देखोगे आपको समझ अच्छे से आ जाएगी। क्योंकि पहली बार कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी सिंपल होगी उसको हम समझने की कोशिश करेंगे तो पहली बार हम उसको अगर पढ़ रहे हैं तो वो हमारी समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगी, ये तो मतलब ऑब्वियसली बात है, ठीक है। तो पहली बार किसी को समझ नहीं आती है तो उसको दोबारा दोबारा जो है वो रिपीट करो तो आपको जो है वो अच्छे से समझ आ जाएगी। तो बस ओके दोस्तों, आज की वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, क्योंकि आज की वीडियो में मैंने ज़्यादा क्वेश्चन इसलिए नहीं लाए क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए। अगर आप इस वीडियो को देख के बेसिक कॉन्सेप्ट को पहले आप याद करते हो, ठीक है, उसको समझने की कोशिश करते हो, फिर क्वेश्चन हम दूसरी वीडियो में लाएंगे, फिर आप के लिए और मेरे लिए दोनों के लिए जो है वो आसान हो जाएगा, ठीक है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।